Gwalior में दिवाली की खरीदारी के लिए बाजारों में भीड़ उमड़ रही है। चोर इसका फायदा भी उठा रहे हैं। दौलतगंज के एक ज्वेलरी शोरूम से दो महिलाओं ने सोने की एक अंगूठी चुरा ली है। महिलाओं की यह हरकत CCTV कैमरे में कैद हो गई है। इसके बाद ज्वेलरी शोरूम संचालक ने कोतवाली थाना पुलिस से शिकायत भी की है। दरअसल शहर की बसंत विहार कॉलोनी में रहने वाले गिरीश अग्रवाल की कोतवाली थाना क्षेत्र के दौलतगंज में स्थित एक किसना ज्वेलर्स के नाम से शोरूम बना हुआ है। इस शोरूम पर दोपहर के वक्त दो महिलाएं पहुंची, जहां खरीदारी के नाम पर महिलाओं ने कई तरह की अंगूठियां देखी। इस बीच महिलाओं ने शोरूम स्टाफ से इधर-उधर की बातें करती रहीं और लगभग 1.25 घंटे तक महिलाएं अंगूठियां देखने के बाद यहां से निकल गईं। इन महिलाओं ने कुछ भी नहीं खरीदा, लेकिन जब शोरूम पर रात के समय दिन भर का हिसाब किताब स्टॉक में लिखा गया तो एक अंगूठी कम निकली। इस पर पूरे शोरूम का कोना कोना छाना गया। जब शोरूम में लगे CCTV कैमरे चेक किए गए तो उसमें खरीदारी करने आई महिलाएं अंगूठी ले जाती हुई दिखाई दी, जिसे देखने के बाद शोरूम संचालक ने तुरंत पुलिस को शिकायत दर्ज कराई।
कोतवाली थाने में जो है फरियादी गिरीश अग्रवाल द्वारा, जो कृष्णा ज्वेलर्स के मालिक हैं, उनके द्वारा दुकान की जो चेक की गई, आइटमों को चेक किया गया तो उसमें एक सोने की अंगूठी डायमंड वाली कम थी, तो उसके संबंध में उनके द्वारा रिपोर्ट दर्ज कराई गई है और उनकी रिपोर्ट पर से जो है अज्ञात आरोपियों के विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध किया गया चोरी का। और प्रकरण की विवेचना में CCTV footage check करने पर दो महिलाएं, संदिग्ध महिलाएं दुकान में आई हैं और उनके द्वारा वो अंगूठी ले जाई गई है। तो इस संबंध में उनकी आइडेंटिफिकेशन कराया जा रहा है और जल्दी से जल्दी आइडेंटिफिकेशन कराया जाकर उनको गिरफ्तार कर उनसे अंगूठी बरामद की जाए।
बता दें, पुलिस ने CCTV फुटेज के आधार पर दोनों अज्ञात महिलाओं के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और जांच पड़ताल भी शुरू कर दी है ताकि उनकी पहचान कर उन्हें जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जा सके। ग्वालियर से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।